हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ क्लास टेंथ की एक्सरसाइज हम कर रहे हैं 5.3 5.3 के हमारे कोशियन नमबर 123 हो चुके हैं आज हम पढ़ेंगे कोशियन नमबर 4 कोशियन नमबर 4 हमारे पास है हाउ मैनी ट्रम्स ओफ एन ओफ दा एपी 9,17,25 अप टू मस्ट वी टेकन टू गिव एस सम ओफ 636 आपसे बोल रखा है कि हाउ मैनी ट्रम्स ओफ दा एपी एक एपी के अंदर कितनी ट्रम्स हैं कि उन सभी ट्रम्स का सम कितना आजए 636 आजए मिन्स हमारे पास SN आजएगा और यह आपको एक एपी दे रखी है और एपी क्या दे रखी हमारे पास 9,17,25 अप टू अब देखो लेट एप्रम्स ओफ देर एपी हमने मान लिए कि इस एपी के अंदर एप्रम्स हैं एप्रम्स हैं a is equal to क्या आजएगा 9 आजएगा d is equal to 17 minus 9 क्या आजएगा 8 आजएगा sn और sn हमारे पास कितना दे रखा है sum of n ट्रम्स 636 sn का हमारे पास फर्म्ला n by 2 into 2 a plus n minus 1 into d यह हम फर्म्ला अप्लाई कर देंगे sn है 636 is equal to n by 2 into 2 a की वैल्यू हमारे पास क्या है 9 plus n minus 1 और d की वैल्यू 8 636 इदर लेके जाएगे 2 multiply में आजएगा z equal to n इदर रहेगा 2 9 जा 18 plus n minus 1 into 8 अब 8 को अंदर multiply कर लेंगे n into 18 plus 8 n minus 8 इसको उंसॉल करेंगे इसको as it is रखा 8 और n बार रख रखा है एक step हमें से कर लेंगे n को बार रख लिया 18 में से 8 जाएगा 10 plus 8 n अब इसके अंदर multiply करेंगे क्या आजएगा 10 n plus 8 n square और is equal to me यह है इसको इदर लेके आएगे minus में आजएगा 8 n square plus 10 n minus 636 multiplied 2 is equal to 0 अब पूरे में से 2 common लेंगे क्योंकि सभी है जो 2 के multiples हैं तो 2 common लेके क्या आजएगा 4 n square plus 2 5 जा 10 5 n minus 636 इदर आजएगा is equal to 0 2 को इदर लेके आएगे क्या आजएगा 0 अब यह हमार पास आगया 4 n square plus 5 n minus 636 is equal to 0 इसके जब हम factor करेंगे की multiply करें तो 636 multiply 4 के equal आजएगा और उसको plus minus करें तो क्या आजएगा 5 n हमने factor किये 4 n square plus 53 n minus 48 n minus 636 is equal to 0 अब दोनों में से common क्या आजएगा n आजएगा अंदर बचेगा 4 n plus 53 minus दोनों में से common आजएगा 12 12 4 जा 48 4 n plus minus minus भार ले लिया तो plus हो चाहेगा 12 डिवाइड करेंगे 53 आजएगा is equal to 0 दोनों में common क्या है 4 n plus 53 और अंदर क्या आजएगा n minus 12 is equal to 0 अब दोनों को लगले एक बार first को 0 के equal रखेंगे एक बार second को n minus 12 is equal to 0 n is equal to 12 आजएगा इदर जब हम इसको solve करेंग n is equal to minus 53 by 4 आजएगा बट n की value कभी भी ना negative हो सकती और ना ही कोई rational number हो सकती इसलिए ये हमारे पास cancel हो जाएगे और n की value क्या आजएगे 12 next है question number 5 question number 5 की statement आपको दे रखी है the first term of an AP is 5 एक AP की first term है वो 5 है the last term is 45 और उसकी last term 45 है and the sum is 400 और उनका sum 400 है find the number of terms and the common difference है number of terms निकालना है और हमें common difference निकालना है अब हमारे पास क्या आ गया a आ जाएगा और l आ जाएगा and sn आ जाएगा a is equal to हमारे पास क्या आ जाएगा 5 an an बोल दें या फिर last term बोल दें is equal to 45 and sn is equal to 400 sn का हमने formula लगा दिया sn is equal to n by 2 into a plus l हमने formula इसले लगा है क्योंकि हमारे पास l की value है means last term हमें दी गई है sn हमारे पास 400 is equal to n by 2 as it is a हमारे पास 5 plus 45 45 plus 5 कितना आ जाएगा 50 आ जाएगा n by 2 2 से cancel कर देंगे 25 अब 25 को इदर लेके आएगे तो 400 by 25 इसको cancel करेंगे 16 n की value हमारे पास क्या आएगी 16 a 16 is equal to अब a 16 हमें यह पता चल गया कि total 16 ट्रम्स हैं तो it means यह हमारे पास जो ट्रम्स है यह कौन सी है a 16 है a 16 का हमने formula लगा दिया a plus n minus 1 into d या फिर इसको मिलीच सकते a plus 15 d a 16 45 is equal to a हमारे पास 5 plus 16 minus 1 into d 16 minus 1 क्या आजाएगा 15 d इदर 5 को लेके जाएगे उदर आजाएगा 45 minus 5 is equal to 15 d 45 में से 5 जाएगा 40 और इदर से 15 को divide में लिक हैंगे by 15 is equal to d 5 से cancel कर देंगे 5 3 जा 15 5 8 जा 40 d हमारे पास आजाएगा 8 by 3 next है हमारे पास question number 6 the first and the last term of an AP are 17 and 350 एक AP है जिसकी first और last term दे रखिये 17 और 350 if the common difference is 9 और common difference हमेदे रखिये 9 how many drums are there and what is their sum इसके अंदर total कितनी drums है और उनका sum क्या है अब देखो A is equal to 17 है A N last time हमारे पास 350 है और D is equal to 9 दे रखिये आपको A N is equal to A N हमारे पास क्या दे रखिया A N is equal to A plus N minus 1 into D A N 350 है तो क्या रख देंगे 350 is equal to A हमारे पास 17 plus N minus 1 into D की वैलो 9 350 minus 17 आजेगा जब हम इसको opposite side से इदर लेके आएंगे तो मारे पास क्या आजेगा 17 आजेगा is equal to N minus 1 into 9 350 में इसे 17 minus कर देंगे क्या आजेगा 333 9 multiply इदर divide में आएगा 9 से divide करेंगे क्या आएगा 37 इदर क्या आए N minus 1 minus 1 को इदर लेके आएंगे प्लस हो जएगा तो N की वैल्यू आजेगे 37 plus 1 38 S N is equal to हमें बताना है कि जो हमारे पास N की वैल्यू आई उन ट्रम्स का सम बताना है मिनसे N 38 है तो हमें 38 ट्रम्स का सम निकालना है S 38 निकाल देंगे N by 2 into A plus N N हमारे पास 38 by 2 A की वैल्यू 17 प्लस L हमारे पास 350 38 by 2 कैंसल कर देंगे 19 आजेगा मिल्टिप्लाइंग दोनों को प्लस करेंगे 367 और 19 367 की मिल्टिप्लाइगा आजेगे 6973 Next है Question No.7 Question No.7 में देरका आपको find the sum of the first 22 trams of an AP in which हमें क्या निकालना sum of first 22 trams पहले 22 trams का sum find करेंगे in which D is equal to 7 जिसके अंदर D is equal to 7 देरका है and 22th term is 149 और 22th term हमें 149 देरकी है apply करेंगे D 7 देरका A 22 हमें 149 देरका और S 22 हमें find करना है अब A 22 is equal to A plus 21 D formula apply कर दिया A 22 की value 149 is equal to A plus 21 और D की value हमें पास 7 149 और इसकी multiply कर दें क्या हैगा 147 दर plus दर आएगा minus 147 is equal to A अब इसको all करेंगे इसमें से minus कर देंगे 2 आजेगा A की value हमें पास क्या आई 2 अब S N N की value हमें पास 22 दे रखी है तो S 22 निकाल लेंगे N by 2 into A plus L 22 by 2 into 2 और L की value हमें पास क्या 149 2 से cancel कर देंगे 11 multiply दोनों के एक को plus करेंगे 151 और 11 multiply 151 क्या आजेगा 1661 Next है हमार पास question number 8 Question number 8 है Find the sum of the first 51 trams of an AP Find the sum of first 51 trams of an AP एक AP की first 51 trams का sum बताना में Whose second and third trams are 14 and 18 उसकी second और third trams 14 और 18 दे रखी है देखो 8 है हमार पास find the sum अब देखो A2 हमारे पास क्या है 14 और A3 क्या है 18 और D हमें निकालना है D निकालने के लिए हम क्या करेंगे जो हमार पास last trams में से first trams minus करते हैं A1, A2, A3 ऐसे हमारे पास है तो second में से first minus करेंगे D आ जाएगा और third में से second minus करेंगे तब भी हमारे पास D आएगा तो हम क्या करेंगे A3 minus है A2 is equal to A3 हमारे पास 18 और A2 14 18 minus 14 4 आ जाएगा D की value हमारे पास 4 अब A2 is equal to A2 को हम लिख सकते हैं A plus D और A2 हमारे पास given कितना है 14 is equal to A plus D की value 4 A is equal to 14 minus 4 A हमारे पास क्या आजाएगा 10 हमें निकालना है S51 S51 is equal to 51 by 2 into 2 A plus N minus 1 into D 51 trumps है 51 by 2 into 2 A की value 10 plus 51 minus 1 और D की value 4 51 by 2 10 तो जा 20 plus 51 minus 1 50 54 जा 200 आजेगा और 200 plus 20 क्या आजेगा 222 से cancel कर देंगे 110 51 multiply 110 is equal to आजेगा 5610 Next Question No.9 If the sum of the first 7 trumps of NAP is 49 हमें देरिखा है सम पहली 7 trumps का सम देरिखा 49 and that of 17 trumps is 289 और पहली 17 trumps का सम 289 देरिखा है Find the sum of the first N trumps First N trumps का सम find करेंगी देरिखो S7 देरिखा आपको 49 S17 देरिखा 289 Solve करेंगे S7 is equal to N by 2 N अमारे पास 7 है 7 by 2 into 2A plus N अमारे पास 7 minus 1 into D अब इदर अमारे पास S7 कितना है 49 is equal to 7 by 2 into 2A plus 7 minus 1 हो जाएगा 6D is equal to अब 7 by 2 है इन दोनों में से 2 common ले लेंगे तो क्या आजाएगा 2 common आजाएगा A plus 3D 2 से 2 cancel हो जाएगा इदर क्या आजाएगा A plus 3D is equal to 49 इदर 7 को इसके निचे लेके आएगे तो by में 7 7 से cancel कर दिया 7 यह मारे पास आजाएगी first term इसी तरह से S17 S17 289 है apply करेंगे N by 2 17 by 2 2 A plus 17 minus 1 into D अब 17 by 2 है इदर 280 9 दे रखा है हमारे पास 17 by 2 2 A plus minus कर देंगे तो 16 D अब पूरे में से 2 common ले लेंगे क्या आजाएगा A plus 8D 2 से 2 cancel 17 को इदर लेके आएगे divide में आएगा इससे cancel कर देंगे क्या आजाएगा A plus 8D is equal to 17 इसको हमने नाम दे दिया equation number 2 equation 1 और 2 को अब हम solve करेंगे solving equation first and second A plus 3D is equal to 7 A plus 8D is equal to 17 subtract कर देंगे क्योंकि दोनों की sign same थे इसलिए हमने इसको subtract कर दिया तो क्या आजाएगा minus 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 cancel हो जाएगा minus 8 है plus का 3 है cancel कर देंगे minus कर देंगे minus 5D is equal to 17 में से 7 minus करेंगे minus 10D minus से minus cancel 5D is equal to 10 अब 5 को उदर लिखे जाएगे तो क्या आजाएगा D is equal to 10 by 2 cancel हो जाएगा 2 D की value मार पास क्या आए 2 from equation first इसको equation first में put करेंगे A plus 3D is equal to 7 A plus 3 और D की value मार पास 2 is equal to 7, 3, 2 जाएगे 6, 6 को उदर लिखे जाएगे 7 minus 6 A की value क्या आजाएगे मार पास से 1 अब S N is equal to S N अमारे पास क्या है क्योंकि sum of N terms निकालने है हमे N by 2 into 2A plus N minus 1 into D 2A N by 2 2A की value क्या है 1 2 multiply 1 plus N minus 1 और D की value 2 N by 2 into 2 1 जाएगे 2 plus 2N minus 2 2 से 2 cancel हो जाएगा क्या है N by 2 into 2N 2 से 2 cancel N N की multiply क्या हैगी N square next है question number 10 question number 10 में दे रखा है show that A1 A2 up to A N from N AP where A N is defined as below आपको क्या दे रखा है आपको प्रूव करेना है कि A1 A2 up to A N तक दे रखा है from N AP AP के अंदर where A N is defined as below तो जो A N है उसको define गरता है यह हमें बताना है कैसी और फिर हमें कुछे आपको hint दे रखा है कि 15 trams का sum निकालना है दोनों में find the sum of 15 trams देखो A N दे रखा है 3 plus 4 N इससे हमें AP बनाना है N की value 1 put करेंगे 2 put करेंगे 3, 4 ऐसे put करेंगे तो हम निकालनें A1 is equal to 3 plus 4 और multiply 1 4 बन जा 4 प्लस 3 7 A2 is equal to 3 plus 4 और N की जगे 2 put करेंगे 4, 2 जा 8, 3 plus 8 11 A3 is equal to 3 plus 4 और N की value 3, 4, 3 जा 12 3 plus 12 12 plus 3 कितना आजएगा 15 इसी तरह 4 put करेंगे क्या आजएगा 19 तो हमारे पास AP आजएगी 7, 11, 15, 19 अप 2 यह मारे पास क्या आगई AP आगई अब AP से में क्या निकालना है D निकालना है तो क्या कर देंगे A2 minus A1 A2 मारे पास 11 minus 7 कर दिया क्या आया 4 तो मारे पास difference से सेम आजएगा हर एक में सेम तो D यह मारे पास क्या आजएगा 4 अब हमें निकालना है difference is सेम एवरी टाइम सो S15 निकालना है S15 is required to 15 by 2 into 2 A A की value 7 है प्लस N 15 minus 1 into D की value 4 अब इसको solve करेंगे S15 15 by 2 2 7 जा 14 हो जाएगा प्लस है 15 minus 1 14 multiply 4 15 by 2 14 15 plus 14 फोर्जा 56 56 plus 14 कर देंगे 72 से cancel कर दिया 35 और 15 multiply 35 आजएगा 525 इसी तरह second part same बिल्कुल as it is करना है आपको ये खुड try करना है next है हमार पास question number 11 question number 11 में क्या दे रखा है देखो if the sum of the first and terms of an AP is किसकी फॉर्म में N की फॉर्म में 4N minus N square तो AP में जैसे trams निकाल ली थी उसी तरह निकालनेंगे N की value 1 put करेंगे तो 1 trams का sum 2 put करेंगे 2 trams का sum 3 put करेंगे 3 trams का sum ऐसे आ जाएगा what is the first trams हमें क्या निकालना है first trams means A what is the sum of first two trams S 2 निकालने पहली two trams का sum what is the second trams second trams A 2 आ जाएगी similarly find the third tenth and Nth trams फिर third trams भी निकालने tenth trams भी निकालने और Nth trams भी देखो कैसे S N is equal to आपके पास है 4 N minus N square first trams अब देखो अगर हमारे पास S1 निकालना है तो एक trams है एक trams का sum भी वही नंबर आएगी तो A और S1 हमारे पास equal होते है इसलिए हमने क्या किया 4 N की जगे 1 put कर दिया minus 1 का square is equal to 4 minus 1 क्या आजएगा 3 sum of first two trams पहली 2 trams का sum it means S2 आएगा 2 value पुट कर देंगे इसके अंदर 4 into 2 minus 2 का square 4 to 8 और 2 का square 4 8 minus 4 क्या आजएगा 4 आजएगा तो ये हमारे पास क्या आजएगा पहली 2 trams का sum है हमारे पास अब A2 निकालना है कोई एक तो हमारे पास क्या है एक trams का sum दे रखा है तो इसको S2 को हम क्या लिख सकते है मैं आपको यहां बताती हूँ S2 को हम क्या लिख सकते है A1 plus A2 और S1 हमारे पास क्या है A1 ठीक है अगर हमें A2 निकालना है तो क्या करेंगे S1 A1 होता है तो यहां पे S1 लिख देंगे और S2-S1 कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी A2 की value आ जाएगी वही कर रखा है हमनी A2 is equal to S2-S1 It means S2 हमारे पास 4 आ रखा है और S1 हमारे पास 3 आ रखा है 4-3 क्या आ जाएगा 1 तो हमारे पास A2 कितना आया 1 उसके बाद हमाई D निकालना है D कैसे निकालते है A2-A1 A2 हमारे पास 1 आ या A1 हमारे पास 3 आ है तो 1-3 क्या आ जाएगा-2 फिर हमें क्या निकालना A N निकालना है A N के लिए A plus N minus 1 into D A की value हम put कर देंगे अब 3 और plus N minus 1 as it is D की value minus 2 3 अब इसकी multiply कर दिया minus 2 N और minus minus plus 2 3 plus 2 5 minus 2 N आ जाएगा इसी तरह फिर हमें third term और tenth term A3 हमारे पास क्या आ जाएगा 5 minus A हमारे पास 5 है A3 निकालने के लिए हम क्या करेंगे A plus 2D A की value 5 है और plus 2 और D की value हमारे पास minus 2 है sorry D की value हमारे पास minus 2 दे रखी है और यह हम apply कर देंगे minus 2 into 3 तो multiply करने के आ जाएगा 5 minus 6 is equal to minus 1 आ जाएगा इसी तरह इसके अंदर minus 2 apply कर देंगे तो A10 is equal to A minus 2 into 10 10 to 25 minus 20 हमारे पास क्या आ जाएगा minus 15 यह मारे पास है A fourth term इसी तरह है next question number 12 question number 12 में हमारे पास क्या है find the sum of the first 40 positive integers divisible by 6 हमें first 40 positive integers का sum निकालना है जो कि 6 से divisible है अब देखो 6 से divisible है और 40 होने चीए तो हमें trams तो मिल गए कि 40 trams का sum निकालना है positive integers that are divisible by 6 क्या आ जाएगा 6 12 18 24 up to और total A मारे पास क्या आ जाएगा 6 D मारे पास क्या आएगा 12 minus 6 is equal to 6 है और S 40 क्योंकि हमें 40 trams का sum निकालना है तो S 40 is equal to 40 by 2 into 2 A A की value क्या है 6 है 2 into 6 plus D N की value हमारे पास 40 minus 1 into D हमारे पास 6 है 2 से cancel कर दिया 20 into 2 6 जा 12 plus 40 minus 1 39 multiply 6 20 as it is 12 plus 39 और 6 की multiply 234 234 plus 12 आ जाएगा 246 20 multiply to 46 कर देंगे 4920 next है हमारे पास question number 13 same है यह भी find the sum of first 15 multiples of 8 8 के 15 multiples का sum 8 के 15 multiples हमारे पास क्या आजेंगे 8 16, 24, 32, up to अब A is equal to 8 D is equal to 16 minus 8 है 8 आजेगा S 15 निकालना है 15 by 2 into 2 A, A की value 8 plus N minus 1 15 minus 1 into D 8 15 by 2, 2, 8 जा 16 plus 15 minus 1 14 multiply 8 यह हमारे पास क्या आएगा 15 by 2 into 16 plus 14, 8 जा 112 दोनों को plus कर देंगे क्या आजेगा 128 15 by 2 था 2 से cancel कर देंगे 64 15 multiply 64 आजेगा 960 यह थे हमारे पास question 4 to 13 next question समस्ट वीडियो में करेंगे अक्यों कर देंगे